नमस्कार, मैं हूं सायरा। बाबा और शांति एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। बाबा का वैसे तो काम होता है शांति का प्रचार प्रसार करना, महिलाओं का सम्मान करना और गुस्सा तो बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। लेकिन अब मैं आपको जिन बाबा से मिलवाने वाली हूँ वो ठीक इन गुणों के विपरीत नजर आते हैं। जी हाँ, News Nation के स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं बाबा ओम जी महाराज और उनके राजनीतिक सलाहकार मुकेश। आपको सलाहकार की भी जरूरत पड़ गई ओम जी महाराज?
निश्चित रूप से ये मेरे राजनीतिक सलाहकार ही नहीं, मेरे प्राण भी हैं। मैं आपको एक चीज़ बताऊं, ये वो व्यक्ति हैं जो करोड़ों रुपया अपने फैक्ट्री से कमाते हैं और देश की सेवा के लिए लगाते हैं। मैं जितनी रैलियां करता हूं उसका सारा खर्च ये खुद करते हैं और ये ऐसा व्यक्ति पूरे विश्व में इनके अलावा दूसरा कोई है भी नहीं।
चलिए, आप तो इनकी तारीफ कर रहे हैं, तारीफ तो आप अब तक बिग बॉस की भी कर रहे थे। बिग बॉस का सफर अभी खत्म नहीं हुआ, लेकिन आपका सफर खत्म हो गया और आप घर से बाहर निकाले गए।
बिग बॉस की मैं नहीं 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 नहीं, मेरा असली सफ़र तो अब शुरू हुआ है, ख़त्म नहीं हुआ है। असली सफ़र अब इसलिए शुरू हुआ है क्योंकि जब मैं गया था तो तब तो मैं किडनैप इन लोगों ने कर लिया था।
किसने?
बिग बॉस के लोगों ने, बिग बॉस ने एक तरह से किडनैप किया था मुझे। और उन ना एक हाँ,
लेकिन आप तो अपनी खुशी से गए थे। आप बड़े जब जब बिग बॉस के घर में एंट्री हुई तब आप खुशी से आए, आपने तारीफ भी,
वो सारा मेरा वो सारा मुझे एक्टिंग करने के लिए, चूंकि मैं उनको उनको ये आभास हो गया था कि मैं एक बहुत अच्छा एक्टर भी हूँ विदाउट ट्रेनिंग, तो उसके लिए उन्होंने मुझे, इसीलिए उन, वो मुझे लेके गए थे, मुझे नहीं मालूम था। मुझे जब इन्होंने दिल्ली दिल्ली में पिछले साल भी मुझे मिले थे, पिछले साल भी मुझे पाँच करोड़ का इन्होंने ऑफर किया था, मैंने साफ मना कर दिया था, मुझे पैसा नहीं चाहिए।
लेकिन आप इस बार क्यों गए फिर?
हाँ, आप सुन लीजिए ना, मुझे इस बार जब ये लेने के लिए आए तो पाँच करोड़ का फिर इससे ऑफर दिया, मैंने कहा मुझे नहीं चाहिए, मुझे नहीं जाना। इन्होंने मुझे ये कहा कि मेरी एक कमजोरी है, मेरी ज़िंदगी की एक ही कमजोरी है, फर्स्ट एंड लास्ट, और वो कमजोरी ये है कि पूरे विश्व को मैं रामराज्य बनाना चाहता हूँ, भारत को सुपर पावर बनाना चाहता हूँ वर्ल्ड का। इन्होंने मुझे ये कहा कि स्वामी जी आप बिग बॉस के घर में जाएंगे तो वहाँ पर सारे फिल्म स्टार होंगे, उनके थ्रू आप वो मैसेज दे पाएंगे जिससे पूरा विश्व रामराज्य बन जाएगा। ये मेरे गुरु जी का भी सपना था।
लेकिन ऐसा आपने क्या किया बिग बॉस के घर में जिसकी वजह से बिग बॉस को आपको घर से बाहर निकालना पड़ गया? आपको नहीं लगता कि जो आपने किया, अब जो निकालते वक्त जब बिग बॉस ने आपको निकाला, वो आपका ठीक था बिहेव बर्ताव,
मुझे नहीं निकाला गया, मुझे नहीं निकाला गया है, मुझे नहीं निकाला गया है।
लेकिन आप फिनाले तक तो नहीं है।
एक मिनट, फिनाले तक तो मैं ही हूँ, आप चिंता मत कीजिए, मुझे बताने तो दीजिए आप छाया जी। जिस वक्त Salman Khan मेरे से मिलने घर के अंदर आए थे, इतिहास में पहली बार, दस सालों के इतिहास में पहली बार Salman Khan कंटेस्टेंट से मिलने के लिए बिग बॉस के रियल घर के अंदर आए थे। अदरवाइज वो बहुत दूर जो स्टेज है वहाँ से हमसे बात करते हैं। उसमें आ, मुझे उन्होंने किंग ऑफ फुटेज का अवार्ड दिया। अवार्ड देने के बाद तो उनको स्मोकिंग की तलब लगी, उन्होंने बाहर से सिगरेट लिया लंबा वाला और वहीं पर स्टेज के पास ही वो जलाने लग गए।
ये ये कब कब आए थे वो?
मैं 30 दिसंबर की बात कर रहा हूँ, 30 दिसंबर की बात कर रहा हूँ, उस दिन फ्राइडे था।
अच्छा। हम्म।
तो ये ये जो शूटिंग होता है ना, जो शनिवार रविवार दिखाते हैं, शनिवार रविवार Salman Khan नहीं आते, वो शुक्रवार को आते हैं, दोनों शूटिंग एक ही एक ही दिन में करते हैं वो।
हम्म।
तो उस दिन शुक्रवार था, 30 दिसंबर था, और उसमें जब स्मोकिंग के लिए उन्होंने लाइटर जलानी शुरू की तो मैंने साफ मना कर दिया कि आपको हम यहाँ पर सिगरेट नहीं पीने देंगे, ये मेरा धमकी भी था उस।
अच्छा, आपने Salman Khan को धमकी दी।
हाँ, तो सलमान ने वहाँ सिगरेट नहीं जलाई।
अच्छा।
मैंने उनको कहा कि बगल में स्मोकिंग रूम है, आप उसमें जा कर के कीजिए। तो वो स्मोकिंग रूम के अंदर जब घुसने लगे तो वहाँ से मुझे आवाज़ दिया कि स्वामी ओम जी आपसे मुझे ज़रूरी बात करनी है, आप एक मिनट के लिए अंदर आइए। तो मैं वहाँ गया, वहाँ कैमरा नहीं है। वहाँ पर मुझे वो कहने लगे कि आपकी ओम जी हिंदू सेना है, सारे रिवॉल्वर लेकर के चलते हैं, मैं उससे खतरनाक, आपसे ज़्यादा खतरनाक हूँ।
नहीं तो Salman Khan सीधे आपसे ही बात कहने कहने आए हैं, बाकी तो उन्होंने कभी ऐसी कोई बात नहीं बोली है, कभी नहीं बोली उन्होंने।
इसीलिए इसीलिए क्योंकि उनके ज़िंदगी में एक मिनट, इसीलिए क्योंकि उनके ज़िंदगी में मेरे जैसा बब्बर शेर पहली बार उनको मिला था।
वो आप ही के पास क्यों आए? नहीं उस, लेकिन आप अभी तक इज्जत करते रहते थे Salman Khan की, आप तो शादी करवा रहे थे।
कभी नहीं किया मैंने, आपको शायद ये नहीं, वो सारा डायलॉग था, एक्टिंग करवाया गया था मेरे से।
लेकिन
हाँ देखिए, बिग बॉस में मैंने तारीफ नहीं की साया जी, मैंने बिग बॉस में उन सलमान की तारीफ नहीं की।
आप भी बिग बॉस पे आपने उनकी तारीफ की, आपने कहा मैं शादी कराऊंगा, आपने कहा ग्रेटेस्ट एक्टर हैं।
मुझे ये वेनिटी में कहा गया था कि यदि आप ये सारा डायलॉग एक्टिंग के साथ नहीं बोलेंगे तो आपकी हम हत्या करवा देंगे और ये दिखा देंगे कि अब आपको यहाँ आने पर शर्म आ रहा है। और आप
ओम जी महाराज, आप ऐसी बातें करते हैं ना जो बिल्कुल विश्वसनीय नहीं है। आपको किसने, मतलब कोई आप आप कहते हैं कि आप आप जो है,
भले ही विश्वास नहीं हो। एक मिनट, एक मिनट, देखिए मैं आपको मेरे बारे में नहीं मालूम है, बचपन में लोग मुझे भगवान का अवतार मानते थे। यही आपके दिल्ली के इंडिया गेट पे पाँच पाँच लाख मानते थे।
चलिए आप कह रहे हैं आप भगवान का अवतार मानते थे, चलिए वो क्लिप देखते हैं।
मैं मैं उसका विरोधी था, मैं उसका विरोधी था, मैं अपना को भगवान नहीं मानता, मैं इंसान हूँ। भगवान भगवान हो, होते हैं, इंसान इंसान होता है। लेकिन उस वक्त भी, उस जमाने में भी मेरे छः साल की उम्र में पाँच पाँच लाख लोग एक प्रतिदिन मेरे दर्शन करने के लिए इंडिया गेट पर आया करते थे।
ओम जी महाराज, ठीक है ओम जी महाराज, आपकी बात ठीक है,
रिकॉर्ड है आई बी। जो ये जो ये दिखा रहे हैं रियल में ऐसा मैंने कुछ नहीं किया।
लेकिन वो तो सामने दिख रहा है ओम जी महाराज।
हाँ आप सुन तो, आप मुझे बोलने तो दें साया जी।
हाँ बोलिए बोलिए।
इसमें यह है कि बिग बॉस ने मुझे एक डायलॉग दिया था और काम दिया था। मुझे उन्होंने ये कहा था कि पानी को आप पेशाब कह के आपको फेंकना है। आप इसके अंदर का सीन जब देखेंगे तो उसमें आपको दिखेगा कि मैं पानी का एक बॉल फ्रिज के ऊपर से उतार रहा हूँ, उसके बाद मैं बाथरूम लेकर के जाता हूँ, जाता हूँ और आता हूँ। मुश्किल से तीन सेकेंड है, तीन सेकेंड के अंदर मैं सिर्फ डेढ़ लीटर में पानी नलके से भरता हूँ और मैं वापस आ जाता हूँ। नंबर टू, वो जो पानी जो मैंने फेंका है पेशाब कह के, वो मेरा डायलॉग था। ये डायलॉग मेरे, इन्होंने मेरे से बुलवाना था टीआरपी बढ़ाने के, और ये जो लड़के लड़कियाँ जो
नहीं, अगर बिग बॉस ने ये एक्ट आपसे करवाया तो बिग बॉस ही आपको क्यों घर से बाहर निकाल रहे हैं, वो भी उसी वक्त?
अरे वही बात तो मैं आपको कह रहा हूँ। तीस दिसंबर को जो Salman Khan को जो मैंने थप्पड़ मारा था, तीस दिसंबर से ही मेरे निकालने का रास्ता ये ढूंढ रहे थे। मुझे ये नहीं मालूम था कि ये जो मेरे से करवा रहे हैं ये निकालने का बहाना बनाएंगे। थप्पड़ वाली बात तो इन्होंने छिपा ली अभी तक।
अब ओम जी महाराज आप कह रहे हैं बहाना बना रहे हैं बिग बॉस,
बहाना बहाना बनाएंगे ही ना। वो, वो मेरी पॉपुलैरिटी से बहुत घबराए हुआ। आज उनकी हालत ये है कि आप ये देखिए, मैं चार जनवरी को निकल गया।
लेकिन अभी तक तो आप बिग बॉस की तारीफ करते नहीं थक, थक रहे थे, जैसे Salman Khan की।
मैंने कभी नहीं तारीफ की, मैं ये मैंने तारीफ नहीं की।
आपने कहा, आपने कहा Salman Khan के सामने, आपने कहा मैं बिग बॉस का प्रचार प्रसार करूंगा विश्व स्तर पर, आपने कहा था।
सुनिए साया जी, सुनिए सुनिए सुनिए, ये मैंने नहीं कहा, मुझे ये सब बिग बॉस ने बुलवाया।
मैंने खुद वो क्लिप देखी, आप क्या बात कर रहे हैं?
क्लिप आप देखिए, क्लिप देखना अलग बात है। ये वो वो मैं नहीं था, वो मैं वो था एक अपने जान को खतरे से बचाने के लिए एक कैदी था जो एक्टिंग कर रहा था, बिग बॉस का डायलॉग बोल रहा था।
वो कोई आप नहीं थे वो, आप मुझे बता दीजिए आप नहीं थे, कौन थे वो? तो कैदी इतनी खुशी से क्यों जाएगा जब ज, जिस जिस वक्त
एक्टिंग एक्टिंग आप साया जी आप जानते हैं एक्टिंग उसी को कहते हैं जो मैं जो नहीं है वो यदि मैं करके दिखाता हूं तो रियल में एक्टिंग है। वहां पर कुछ भी रियलिटी नहीं है, वो रियलिटी शो नहीं है, वो स्क्रिप्टेड है।
ठीक है बिग बॉस, ठीक है, बिग बॉस ने आपको कैद किया, कुछ भी रियलिटी नहीं है, सब स्क्रिप्टेड है, और Salman Khan ने आपके साथ जो किया, आप सब जो बात बोल रहे हैं मान लिया, ठीक है, आप खुशी से गए, नाचते गाते धूम धूम मचा के आप अंदर गए। बिग बॉस ने आपको जब आप आपका एक काम था, आप बिग बॉस के घर से बाहर निकले, वो काम निपटाकर आप बिग बॉस के घर में वापस आए, क्यों आए आप?
साया जी, साया जी
अगर वो अगर आप वहां पे कैदी थे तो?
सुनिए सुनिए, मैं बिग बॉस के घर से जब बाहर आया था काम के लिए, तब भी मेरे साथ साथ पचास पचास बाउंसर्स चल रहे थे, मुझे घेर के चल रहे थे। जब मैं तीन दिसंबर को कोर्ट में मैं पेश हुआ, आप वहाँ का क्लिपिंग देखिए कि एक मिनट
हाँ, कोर्ट में आप पेश हुए, ये बिग बॉस ने आपको रियायत दी थी ओम जी महाराज। कोई मुझे ऐसा शख्स बता दीजिए जो ओम जी महाराज को पसंद करता हो। Salman Khan से लेकर आपने Salman Khan को नाराज किया, बिग बॉस प्रतियोगियों को देख लीजिए, आप बेटियां बोल रहे हैं लेकिन बेटियां क्या बोल रही हैं वो सुना आपने
देखिए, नहीं नहीं, ये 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 तो एक्टिंग करा रहे हैं ना उससे। आप इन्हीं लड़कियों को देखिए कि ये वही लड़कियां, देखिए बड़ी अजीब स्थिति में मैं रहा हूँ। मेरे जगह में कोई दूसरा आदमी होता तो सिर्फ दीवार मार करके आत्महत्या कर चुका होता। जो
नहीं, लेकिन जो जो जितने भी कंटेस्टेंट बाहर निकले हैं, इससे पहले जितने भी लोग निकले हैं वो सभी आपके अगेंस्ट बोल रहे हैं कि सबसे ज्यादा जो अशांति फैलाई वो ओम जी महाराज ने फैलाई।
आप आप ये आप ये वो इसीलिए अगेंस्ट बोल रहे हैं क्योंकि उन लोगों को Salman Khan से खतरा है, क्योंकि पहले सिद्दीकी ने जब नेकेट, एक मिनट सुन तो लीजिए, बाहर आकर के एक आदमी ने मेरी तरह थोड़ी सी की थी, खत्म हो गया।
बाहर आके क्या खतरा है? ओम जी महाराज कैसी बातें करते हैं आप?
सिद्दीकी जब वहां पर था बिग बॉस के घर में, नेकेट होकर के उसने डांस किया था और Salman Khan को कहा था out, out of time Salman Khan को।
अच्छा
उसके बाद उस आदमी का आज नामो निशान नहीं है। वो जो वो जो एक दृष्टांत है, उस दृष्टांत से बिग बॉस हर एक को डराते रहते हैं।
अच्छा, तो डर, आपने डर के मारे ही आपने नॉनवेज खाया, ऐसा ऐसा कुछ हुआ है?
राहुल देव से राहुल देव से मैंने नॉन वेज कभी नहीं खाया, नहीं मैं नॉन वेज मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं खाया, अभी भी नहीं।
वो खुद की मर्जी थी, लेकिन वो तो खाया आपने, सबने देखा पूरे,
आप मैं वही बात वही बात मैं आपको बता रहा हूँ, उनको नॉन वेज खाते हुए मुझे दिखा करके उनको टीआरपी लेना था। उसमें मनु जो मेरा कुक था वहाँ पे, वो उसको वो बहुत बढ़िया कुक है, फाइव स्टार होटल में भी इतना अच्छा कोई खाना नहीं बना सकता।
लेकिन वहां तो अलाउड ही नहीं है अंदर, तो बिग बॉस के घर में कोई
एक अरे साया जी आप मुझे थोड़ा सा बोल लेने दीजिए।
हम्म।
नॉन वेज नहीं था वो, मनु सब्जी को, वेजिटेरियन सब्जी को नॉन वेज के तरीके से दिखाता था और उसको मुझे खाने के लिए कहा जाता था। मैं नॉन वेज तरीके से उसको खाता था, प्योरली वेजिटेरियन था मैं। आप खुद सोचिए, ये जैन साहब जानते हैं, बचपन से लेकर आज तक मैंने कभी नॉन वेज खाया नहीं। मुझे कौन मनु?
लेकिन मनु तो खुद ही बोल रहे थे ये बात, मनु तो खुद ही बोल रहे थे।
अरे मनु तो बोलेगा ना, उसको तो जो, जो डायलॉग दिया जाएगा वही तो बोलेगा, जो मुझे डायलॉग दिया जाता था वही तो मैं बोलता था।
आप ये कहीं पर लिख के गए हैं कि मैं एक्टिंग कर रहा हूँ और पैसे ले रहा हूँ, आपने बिग बॉस से पैसे लिए हैं, एक्टिंग के पैसे लिए हैं आपने?
एक नया, एक नया पैसा नहीं लिया है मैंने, न मैं लूंगा।
तो ये ये कोई मजबूरी थोड़ी ना थी कि आप बिग बॉस के घर में कपड़े भी उतार रहे हैं, महिलाओं के साथ भी कुछ कर रहे हैं, लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं,
लेकिन रामराज, मैं आपको कह रहा हूँ ना, मैं आपको कह रहा हूँ ना, मैं जिस मैं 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 पैसे के लालच में नहीं गया था। मैं रामराज मेरी, देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं आपको,
तो उसके लिए बिग बॉस के घर जाने की क्या जरूरत थी? वो तो आप बाहर भी आके कर सकते हैं कल्याण।
मैं कर रहा था, लेकिन बिग बॉस ने मुझे यकीन दिलाया कि वहाँ से ज़्यादा आप अपने मैसेज को दे पाएंगे पूरे वर्ल्ड को। उन्होंने कहा कि सौ से ऊपर कंट्रीज में मेरा चलता है, तो उस लालच में गया।
लेकिन आपने तो बिग बॉस के घर में आते ही एक फीमेल कंटेस्टेंट को ये मैसेज दिया कि आप मिस वर्ल्ड बन जाइए, मैं आपका आप आपके साथ हूँ।
लेकिन मैंने नहीं दिया भाई साया जी, मैंने नहीं दिया।
आप तो ये कल ये तो मैं ये मैसेज दे रहे हैं आप।
ये सारा हमको वेनिटी में डायलॉग दे दिया गया था कि इसके लिए मुझे क्या बोलना है और क्या एक्टिंग करना है, हमको सारा दिया गया था। अब आप ध्यान से सुनिए, ये जो ओम लीला शुरू हुई है ना बिग बॉस के घर से, इसमें जब मैं रो रहा था बाथरूम के अंदर, जो हमारा वहाँ पर बाथरूम है उसमें कैमरा नहीं लगा है। मैं जब भी दुखी होता था मैं बाथरूम में रोता था। रोते रोते मैंने, मैं तांत्रिक भी हूँ, मुझे तंत्र के लिए इस्तेमाल करने के लिए इन्होंने इजाज़त नहीं दी थी कि मैं किसी का बुरा कर सकूँ, मैंने नहीं किया। लेकिन मैंने तंत्र से, लोग, आप लोग कहते हैं कि भगवान को देखा, आप लोग कहते हैं नहीं, मैं ये कहता हूँ, मुझे जब भी कोई कहता है मैं कहता हूँ मैंने देखा। मैंने भगवान को वहाँ पर आ, उनका आह्वान किया और भगवान जगन्नाथ का आह्वान जब मैंने किया तो भगवान जगन्नाथ ने कहा कि वत्स तुम रो मत, तुम अभी ठीक जगह पर आए हो, तुमसे ये जो करवा रहे हैं तुम करो, इसको ओम लीला नाम दो, यहीं से धर्म उसमें लिखा है गीता में। यदा
आपको अफसोस है ओम जी महाराज, जो भी बिग बॉस के घर में हुआ, आपको जिस तरह से हम देख रहे हैं लड़ते हुए झगड़ते हुए, कपड़े भी आपने उतारे हैं, आपको अपनी इस एक्टिंग पे अफसोस है थोड़ा भी?
बहुत बहुत दुख है। मैं जब भी ये एक्टिंग करता था, मैं, आपने देखा होगा उसके बाद हर बार मैं बाथरूम में बंद होता था और बाथरूम में जाकर के मैं रोता था।
तो बिग बॉस का ग्रैंड फिनाले होगा, उसमें जाने की चाहत है आपकी?
एक लाख लोगों को लेके जाऊंगा, चालीस करोड़ लोग मेरे लिए कह रहे हैं कि आप जब कहेंगे हम वहाँ पहुँच जाएंगे, हवाई जहाज से आएंगे, पूरे वर्ल्ड से। यहीं से नहीं चल रहा।
लेकिन आपकी तो जान को खतरा है बिग बॉस से, फिर आप क्यों जाएंगे वहां पर?
मैं जान को, हाँ हाँ, ये आपने बहुत अच्छा, अच्छा सवाल पूछा।
और आपको तो कैद किया हुआ था वहां पर।
मेरे जान को खतरा था तब जब मैं कैद था। अब बिग बॉस को मैं कैद करने वाला हूँ। पहले तो मैं बिग बॉस सलमान को मैं ये कहूँगा अपने आप को मेरे हवाले करो प्यार से।
एक बात बताइए,
एक मिनट, एक मिनट, मुझे जेल से डर नहीं लगता। और
आपको डर नहीं लगता? लेकिन एक बाबा को ये बातें शोभा देती है कि आप इस तरह से वेपन लेके जाएंगे, लाजे, लाइसेंस्ड वेपन और इतने सारे लोगों को इस तरह आप डराएंगे क्या वहां पर?
मैं आपको, मैं को एक चीज मैं आपको आपको मैं डराऊंगा नहीं, मैं बहुत कुछ करने वाला हूँ। मैं सिर्फ डराऊंगा नहीं, मैं परशुराम का वंश नहीं।
एक बाबा को तो ये चीज शोभा नहीं देती।
देखिए, परशुराम अवतार थे, भगवान थे। उन्होंने 21 बार क्षत्रिय को, इस दुनिया को दुष्टों से विहीन कर दिया था, रहित कर दिया था, खत्म कर दिया था। तो यदि हमारे, जिसका मैं वंशज हूँ, मैं भी ब्राह्मण हूँ, मैं परशुराम का वंशज हूँ, यदि वो 21 बार दुष्ट रहित कर सकते हैं पृथ्वी को, तो ये हैं कितने कुल मिलाकर के 500 लोग, इनको इनसे रहित करना मेरे लिए कौन सा मुश्किल काम है।
ओम जी महाराज, आपकी कथनी और करनी में ना बिल्कुल फर्क नजर आता है।
अरे वो फर्क आपको अट्ठाईस तारीख को नजर आएगा, अभी नहीं। उसके बाद जितने लड़के लड़कियां वहां पर बचे हुए हैं और होंगे, उनको उठा करके मैं अपने गाड़ियों में डालूंगा और उनसे आप लोगों को बयान करवाऊंगा जो सच्चाई होगी।
ओम महाराज को इतना गुस्सा क्यों आता है?
क्योंकि मैं दुर्वासा नहीं, क्योंकि मैं दुर्वासा ऋषि का वंशज हूँ।
शांति का पाठ पढ़ाइए ना आप।
दुर्वासा ऋषि वो थे जिससे उस समय के यहाँ तक कि भगवान राम भी कांपते थे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया News Nation के स्टूडियो में आए और उम्मीद ये करते हैं कि ओम जी महाराज शांति का पाठ पढ़ाएं। कथनी और करनी में पूरी तरह से फर्क नजर आ रहा है।
नहीं, अब आपको नजर आएगा वो स्वामी ओम जी महाराज महावीर स्वामी की तरह और महात्मा बुद्ध की तरह आपको शांत दिखेंगे।
चलिए, उम्मीद करते हैं। बने रहिए आप News Nation के साथ, क्योंकि यहाँ पर खबरों का सिलसिला कभी नहीं।
आप सबको कोटि कोटि प्रणाम। आप।